नमस्कार दोस्तों आप सभी का माई चानल प्रादिक स्वागत है दोस्तों आज तेरा फ़रवी 2024 है और आज दोस्तों बहुत बड़ी कंपनी आर सीफ ने अपने कौटर्डी डिजर्ट्स गोसित कर दी हैं दोस्तों आर सीफ का फुल पार में राश्टिये केमिकल्स एन दोस्तों इस वीडियो में आपको उसकी पूरी जानकारी दी जाएगी लेकिन जो इस क्यू थिरी का दोस्तों सारांस है तो मेरे देश की दर्ती से तो सोना उगलता है और यह जो आर सीफ का काम होता है फटलाइजर्स का उत्पादन करना और किसानों तक पहुंचाना जिसस कि हमाई दर्ती और सोना उगले लेकिन खुद इस समय उनके जो कदम है वो थोड़े से कमजोर दिखाई दे रहे हैं तो दोस्तों सीधे चलते हैं कि आर सीफ ने अभी क्यू थिरी में क्या-क्या गुल खिलाए हैं तो दोस्तों कंसलिडेट अनारेटेटर फानेंसियल लिज चाल 6273.49 करोड की टोटल इंकम थी इस तरह से यरली बेसिस पर टोटल इंकम में जवजस्त गिरावड़ और पिछले क्यू टू की बात करें 30 सेतंबर 2023 में तो टोटल इंकम होई थी 422 करोड की तो उसके साफेच में यहां पर 4940 करोड की टोटल इंकम आ रही है तो यहां पर थोड़ा सा बड़ोत्तिरी का मामला बंद आया क्वाटरली बेसिस पर लेकिन इरली बेसिस पर टोटल इंकम डाउन दिखाई दे रही है और दोस्तों अब नेट प्राफिट की स्थिति देखते हैं तो दोस्तों जो इस समय प्राफिट आया है क्यू थी में वह 11.22 करोड का जब जस्त प्राफिट था तो उसको देखते हुए हम यह कह सकते हैं कि यह नाम मात्र का ही प्राफिट इस समय ग्यारा करोड का रह गया है और इसी तरह ऐसे क्वाटरली बेसिस पर देखेंगे तो पिछले क्यू टू में अभी 51 करोड का अच्छा प्राफिट था और अब प्राफिट समिट करके रह गया मात्र 11.22 करोड का तो क्वाटरली बेसिस और इरली बेसिस दोनों जगह से यह नेट प्राफिट के छेतर में जब जस्त मात खा रहे हैं तो आरसीफ को इस समय हम लोग बहुत अच्छा रिजल्ट मान करके अच्छे नंबर्स नहीं देना चाहेंगे क्योंकि दोस्तो टोटल इंकम में भी गिरावट और नेट प्राफिट में तो जब अजस्त गिरावट और इससे आप देखेंगे तो EPS जो बेसिक इस समय निकल करके आ रही है Q3 में वो 0.02 रहे गई है जबकि इसे पिछले साल 4.24 ती और इसी तरह से बेस 0.20 रहे गई है तो EPS के छेत्र में भी जब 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 गिरावट नजर आ रही है अब दोस्तों सेग्मेंट वाइस और चेक करते हैं RCF ने कहां पर सेल्स कम दिखाई है कहां पर ये पीछे रहे गए तो दोस्तों इन्हों ने चार सेगमेंट अपने कंसलिडेटेट सेगमेंट में दिखाए हुए हैं इसमें पहला फटलाइजर्स दूसरा इंडस्टियल केमिकल्स तीसरा ट्रेडिंग और चोथा अने लोकेटेड तो दोस् चार अजार दोसो पचीस करोड की रेविन्यू अर्जित्की थी तो इस तरह से यहली बेसिस पर फटलाइजर्स के छेत्र में ये पीछे दिखाई दे रहे हैं इसी तरह से पिछले क्यूटू में आर्सी अपने कंसलिडेटेट बेसिक्स पर दो अजार आठ सो बतिस करोड क लेविन्यू अर्जित्की ती फटलाइजर्स के शेत्र में तो इस तरह से फटलाइजर के मामले में और इसल ी बेसिस पर इसी तरह से दूसरे सेगमेंट इंडस्टियल केमिकल्स की बात करेंगे तो 443.23 करोड अभी Q3 में रिवनियों आई जब कि पिछले साल 443 करोड की रिवनियों हुई थी तो यहां पर भी इंडस्टियल केमिकल्स के छेतर में भी रिवनियों कम नज़र आ रही जब कि पिछले Q2 में 417 करोड की थी तो उसके इसाब से इंडस्टियल केमिकल्स में थोड़ी सी भलती दर्ज हो रही है तो industrial chemicals के चेत में yearly basis down और quarterly basis में हलकी सी बढ़त ट्रेडिंग के चेत में दोस्तो 1449,70 अभी Q3 में total revenue consolidated के इसाब से आई है वो पिछले साल 1164.28 करोड था तो उसके इसाब से ट्रेडिंग के चेत में जवज़स्त ब्रोतरी revenue में दर्ज हो रही है जबकि पिछले Q2 में 904 करोड की इनकी income थी उसको देखते हुए ट्रेडिंग के segment में यहाँ पर भी ब्रोतरी दर्ज हो रही है तो यहाँ पर ट्रेडिंग इनका जो segment रहा है वो इनके लिए काफी फाइदे का सौधा नजर आ रहा है बाकी आने located में कोई खास figure नहीं है तीन करोड के आसपास नजर आ रही है सबी उसमें तो मुखी तीन इनके जो segment थे फटलाइजर इंडस्टियल के मिकल्स और ट्रेडिंग तो फटलाइजर और इंडस्टियल के मिकल्स में पिछड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं जबकि ट्रेडिंग में दोस्तों जवाजस्त इजाफा किया है तो दोस्तों रसी अप को अपने फटलाइजर और इंडस्टियल के मिकल्स के बिजनिस में थोड़ा और ध्यान देना होगा और रहां के बड़ोत्तरी इन्हें करनी होगी तो दोस्तों जो अभी ये क्योत्तरी डिजल्स आये हैं ये सेयर मार्केट बंद होने के बाद अभी चार बज़े की साम को आये हुएं बजार साड़े तीम बज़े साम को बंद हो गया था तो इसका डिजल्स का इफेक्ट सेयर्स में नहीं पड़ा है इसका कल 14 फ़रे 2024 को बजार खुलते ही असर दिखाई देगा दोस्तों जो आज क्लोजिंग बनी है आरसी अब की एनसी पर वो 147 फ़रे 50 पैसे पर मामुली सी गिरावट 0.17% की गिरावट 147 फ़रे 50 पैसे पर बंद हुआ है साथ दिन बार मामुली सी उठापटक के साथ में ट्रेडिंग चली है और यह हाई 151 और लोग 112 फ़रे 70 पैसे की वीच में ट्रेडिंग चलती रही है इसी उमीद में कि इसका रिजल्ट डिरीनी मार्केट साय जागा उसके इसाब से फिर इसमें उठापटक होगी तो दोस्तों अब कल इसमें जबज़स्त बुचाल आने वाला है और इसका यदि 52 वीक्स हाई देखेंगे तो 20 जनवी 2024 को 190 रुपए था और 52 वीक्स लो 28 मार् 50 पैसे पर तो इस तरह से यदि आप देखेंगे तो यह अपने 52 वीक्स लो से मात्र 50 परसेंट की अधिक इसमें थोड़ी से बड़ोतरी सेर्स में दिखाई दे रही है लेकिन जो 52 वीक्स हाई है वो 190 रुपए अभी भी काफी दूर दिखाई दे रहा हूँ जिस आप से र तुड़ा अभी दबाओ मेसूस किया जा सकता है तो यह इलिदी आरचीth के दूर्णक पड़ी है तो दोस्तों थोड़ी थोड़ी से अभी होल्डिंग को कम कर सकते हैं और दोस्तों गिरावट पर दुअदरी में अनफिर नए न्यवेसक अभी तोड़ा इन्तियार करें से टर्म और लांग टर्म में अच्छे पैसे बनाए जा सकते हैं तो दोस्तों आर्सी अप का जो ये कमजोर रिजल्ट साया है उसको ध्यान में रख करके इन्वेस्टर अपने इस आर्सी अप को अपने पोर्डियों में सामिल करने के लिए काफी बिचार भी मर्स करें और रिसर अधिक से अधिक प्राफिट कमाएं साथ ही आपकी जो रकम है आपकी इन्वेस्टर में बैलू को कई गोना आंगे बढ़े ये मेरी यार्दिक सुबकाम नाय रहेंगी उसको वीडियो चलागा हो तो लाइक जरू कर दें सेयर भी कर दें और माय चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद